नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा, गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपको इस क्वेश्चनों से काफ़ी मदद मिलेगी, बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जो चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और खास बात यह है दोस्तों कि Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, WhatsApp Group भी मैंने बना दिया, तो उससे भी जल्द से जल्द ज्वाइन हो जाइए, अदरवाइज फुल हो जाएगा WhatsApp Group, ठीक है। जल्द से ज्वाइन हो जाए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। तो जिन भी यूनिवर्सिटियों में आप सभी को मालूम है कुछ यूनिवर्सिटियों में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, कुछ में आएंगे सब्जेक्टिव यानी लिखित। तो ये वीडियो उन छात्रों के लिए जिन यूनिवर्सिटियों में रिटन एग्जाम होने वाला हो। तो मैं टॉप लेवल के क्वेश्चन बताए दे रहा हूँ, आप लोग ये रट लीजिएगा, आपको एग्जाम में यही सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय, तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिन इन, जिन भी यूनिवर्सिटियों में तीन घंटे का टाइम होगा, लिखित परीक्षाएं होंगी उसमें। तो इस वीडियो में लघु उत्तरीय उत्तरीय जो क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों को बताया दे रहा हूँ, इनका क्वेश्चन मैं बताया दे रहा हूँ और आंसर आप लोग ढूंढ के पढ़ लीजिएगा, आपको काफ़ी मदद मिलेगी। पहला क्वेश्चन है कि भक्तिकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग, ठीक है, हिंदी तो जी भक्तिकाल को हिंदी साहित्य साहित्य का स्वर्ण युग है या कथन को प्रमाणित कीजिए। यानी कि भक्तिकाल को हिंदी का स्वर्ण युग कहा जाता है, इसको प्रमाणित करना है आप लोगों को, इसके बारे में लिखना है। लघु उत्तरीय प्रश्न है तो कम से कम आप लोगों को इसको दो ढाई तीन पेज में कम से कम लिखना है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, रट लीजिएगा, ये एग्जाम में आना ही आना है, ठीक है। भक्तिकाल की चार प्रमुख विशेषताएं, इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा, चाहे विशेषताएं पूछी जाए और चाहे ये स्वर्ण युग से संबंधित पूछा जाए कि क्यों कहते हैं, इसको प्रमाणित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृष्ण भक्त शाखा की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो कृष्ण भक्त शाखा की कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं, उनके नाम लिखना है और उनके बारे में पॉइंट वाइज करके लिखना है, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में भी लिखना है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि राम भक्त शाखा की चार विशेषताएं बताइए। राम भक्त शाखा की मुख्य विशेषताएं क्या हैं राम भक्त शाखा की, ध्यान रखिएगा, टॉप लेवल के क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं जो शायद आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग ढूंढ लीजिएगा अपने उत्तर या अपने बुक में या फिर क्वेश्चन बैंक है या फिर नेट इंटरनेट पे, सब पढ़ लीजिएगा, बहुत मददगार क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर की आदिकाल की प्रमुख विशेषताएं। आदिकाल की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, ये रट लीजिएगा, ठीक है। द्विवेदी युग की विशेषताएं क्या है, उस पर प्रकाश डालना है। क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया कि द्विवेदी युग की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए या विशेषताएं लिखिए या विशेषताओं को बताइए, तो क्वेश्चन का जो मतलब होगा एक ही होगा, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ज्ञानाश्रयी शाखा, यहाँ पर दोस्तों ज्ञान नहीं बन पाया तो मैंने ग लिख दिया, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, तो वही मतलब है। लिखा है कि ज्ञानाश्रयी शाखा की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, तो ज्ञानाश्रयी शाखा की जो प्रमुख विशेषता है उसको आप लोगों को नाम लिख के उसके आगे डिटेल में लिखना है, ओके। अगला क्वेश्चन है कि आठ नंबर क्वेश्चन है कि प्रेमाश्रयी काव्य धारा के प्रमुख प्रवृत्तियां, प्रवृत्तियां वही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि प्रेमाश्रयी काव्य धारा की प्रमुख प्रवृत्तियां के नाम लिखिए।
या फिर आपके एग्जाम में ये भी आ सकता है कि प्रेमा, ठीक है, प्रेमाश्रयी काव्य धारा की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो दोनों का विशेषताएं और प्रवृत्तियां का मतलब एक ही है, कंफ्यूज मत होइएगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप लोगों को वही विशेषताएं प्रवृत्तियां लिख देनी है, ओके। अगला क्वेश्चन है कि रीतकालीन काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियां लिखिए। तो रीतकाल की काव्य की जो प्रमुख प्रवृत्तियां, प्रमुख विशेषताएं हैं रीतकाल की, वो आप लोगों को लिखना है। अगला क्वेश्चन है कि निर्गुण और सगुण काव्य, ठीक है, निर्गुण और सगुण भक्ति धारा के प्रमुख अंतर बताइए। तो निर्गुण काव्य धारा और भक्ति, ठीक है, सगुण भक्ति धारा में क्या अंतर है, ये आप लोगों को लिखना है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निर्गुण काव्य धारा की चार विशेषताएं लिखिए। तो निर्गुण काव्य धारा की चार मुख्य विशेषताएं क्या लिखना, क्या है वो आप लोगों को लिखना है, ठीक है। और है कि तुलसीदास द्वारा वर्णित रामचरितमानस के चित्रकूट प्रसंग की प्रसंग की महत्ता एवं उसके काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालिए, इसके बारे में लिखना है, ठीक है। प्रसंग के महत्व क्या है उसके बारे में डिटेल में लिखना है, ठीक है। लिखा है कि कबीर की काव्य विशेषताएं लिखिए, काव्य की प्रमुख काव्य विशेषताएं क्या है उसके बारे में लिखना है। अगला क्वेश्चन है कि कबीर की भाषा एवं रचना शैली पर प्रकाश डालिए। तो याद रखिएगा कबीर से जुड़े ये दो क्वेश्चन दिख रहे हैं ना, ये दोनों क्वेश्चन में से एक आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, ये मैं कह सकता हूँ नाइन्टी परसेंट चांसेज हैं। इसी से संबंधित हो सकता प्रवृत्तियां यहाँ पर लिख के आ जाए, या इसी क्वेश्चन को दोस्तों को घुमा फिरा के उनकी भाषा या उनकी विशेषताओं से संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन आना ही आना है, ये राज याद रखिएगा, ठीक है। फिलहाल जो भी टॉप लेवल के क्वेश्चन थे या लघु उत्तरीय बेस के, वो मैंने आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताए, ठीक है। मैंने सोचा कि कुछ क्वेश्चन आप लोगों को बता दिए जाएं जो कि आपको हेल्पफुल, यानी कि आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्पफुल करें। तो इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग दो से तीन दिन में पढ़ के रट के समझ लीजिएगा। और भी नेक्स्ट वीडियो में और भी आप लोगों को हम अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन और आंसर आप लोग कहेंगे तो आंसर मैं दोनों प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा कि कौन-कौन से टॉप लेवल के क्वेश्चन है, कौन-कौन से क्वेश्चन की आने की संभावना है, ये सब हम आप लोगों को डेली वीडियो में बताते रहेंगे अगर आप लोगों के अधिक कमेंट आते हैं तो, ठीक है। तो ये जो कितने क्वेश्चन आए हैं इसमें मैंने चौदह क्वेश्चन है, चौदह में से आप लोगों के एग्जाम में इसमें से तीन से चार तो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाएंगे, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट। तो चौदह क्वेश्चनों में से अगर आप सारे रट लेंगे तो चार कन्फर्म है, तो आप लोगों को कम से कम बीस उस नंबर का क्लियर होगा इस वीडियो से, ठीक है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव इसी तरह के और क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट बताएं। कौन सी यूनिवर्सिटी के छात्र, कौन सब्जेक्ट मॉडल पेपर चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।